दोस्तों आज की इस वीडियो में हम ये जानने वाले हैं कि कैसे आप अपने paytm account को परमानेंटली डिलीट कर सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा लोगों को दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है कि वे कैसे अपने paytm account को डिलीट कर सकते हैं, उन्हें कोई डिलीट वाला ऑप्शन नहीं मिल रहा है। तो आज की इस वीडियो में हम बिल्कुल आसान तरीके से paytm account को डिलीट करना सीखने वाले हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, paytm एप्लीकेशन को अपडेट कर लेना है। यहाँ पे आपने गूगल प्ले स्टोर पर जाना है और यहाँ पे सर्च बॉक्स में टाइप कर लेना है paytm. और यहाँ पे अगर आपका paytm एप्लीकेशन अपडेट नहीं है तो सबसे पहले तो उसे आपने अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के बाद आपको paytm एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद कुछ इस टाइप का आपके सामने होम पेज दिखाई पड़ता है। यहाँ पे आपने सबसे पहले अपने प्रोफाइल वाले आइकन पे क्लिक कर लेना है और जैसे ही आप यहाँ पे अपने प्रोफाइल वाले आइकन पे क्लिक करते हैं और थोड़ा सा नीचे की तरफ स्क्रॉल करने पर आपको यहाँ पे हेल्प एंड सपोर्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। तो जैसे यहाँ पे आप हेल्प एंड सपोर्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बैंकिंग सर्विसेज एंड पेमेंट में कई सारे ऑप्शंस आपको दिखाई पड़ते हैं। तो यहाँ पे आपने व्यू मोर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। तो जैसे आप यहाँ पे व्यू मोर वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो इसमें भी आपको कई सारे ऑप्शंस इसमें दिखाई पड़ते हैं। यहाँ पे आपने क्या करना है, व्यू ऑल सर्विसेज वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं व्यू ऑल सर्विसेज, तो यहाँ पे व्यू ऑल सर्विसेज वाले ऑप्शन पे आपने क्लिक कर लेना है। इसके बाद इसके अंदर आपने प्रोफाइल सेटिंग के अंदर चले जाना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रोफाइल सेटिंग, इसके अंदर आपने चले जाना है और यहाँ पे चैट विथ अस वाले ऑप्शन पे आपने क्लिक करना है। तो जैसे ही आप यहाँ पे चैट विथ अस वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो वहाँ से आपको एक मैसेज दिखाई पड़ता है कि I am your personal Paytm payment bank assistant. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके नीचे आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिलता है I want to close oblique delete my account. तो यहाँ पे आपने I want to close delete my account वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो ये मैसेज अभी आपका यहाँ पे चले गया है। तो इसके बाद वहाँ से मैसेज आता है click on below button to close your account. तो यहाँ पे आपने क्लोज अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे जैसे आप क्लोज अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो आपका मैसेज चले जाता है कि क्लोज your account. इसके बाद यहाँ पे ये कुछ मैसेज आपको दिखा रहा है, close delete your account is permanent and you will not longer access to your account. तो आपने यहाँ पे क्या करना है, proceed to close my account वाले ऑप्शन पे दोबारा से आपने क्लिक करना है। और इसके बाद ये आपसे रीज़न पूछ रहा है कि क्यों आप अपने paytm account को डिलीट करना चाहते हैं। आप इनमें से कोई भी रीज़न सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे हम ये वाला रीज़न इसमें सेलेक्ट कर रहे हैं, I don't use my Paytm account. तो ये वाला रीज़न आपने सेलेक्ट कर लिया। इसके बाद आपने नीचे क्लोज my account वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। जैसे आप यहाँ पे क्लोज my account वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो इसके बाद यहाँ पे आप मैसेज देख सकते हैं paytm account लिंक्ड टू, उसके बाद आपका मोबाइल नंबर दिखाई पड़ता है हैज़ बीन क्लोज्ड। तो इस तरह से आपका अभी जो paytm का अकाउंट है वो डिलीट हो चुका है। और दोस्तों इसके बाद आपके मोबाइल नंबर पे एक मैसेज भी आ जाएगा कि आपका जो paytm account है वो सक्सेसफुली डिलीट हो चुका है। तो दोस्तों इस तरह से आप भी अपना paytm का अकाउंट डिलीट कर सकते हैं। धन्यवाद।